दिल्ली को 200 किलोमीटर के दायरे में दिल्ली को 200 किलोमीटर के दायरे के शहरों से रैपिड रेल से जोड़ने का काम शुरू हो गया है। ये दूसरा कॉरिडोर नई दिल्ली रेलवे स्टेशन को आगरा से जोड़ेगा। कार्य दो चरणों में पूरा किया जाएगा। इस रैपिड रेल परियोजना का पहला चरण नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से जोड़ेगा।
ट्राई सिटी की रिपोर्ट के अनुसार दूसरा चरण दिल्ली और आगरा के बीच होगा। अधिकारी चाहते हैं कि दिल्ली के 200 किलोमीटर के दायरे में रहने वाले लोग एक घंटे के भीतर राष्ट्रीय राजधानी की यात्रा करें। इससे उन लोगों को मदद मिलेगी जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं रहना चाहते। यहाँ रहने की लागत बहुत अधिक है। प्रोजेक्ट का दूसरा कारण नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को दिल्ली एनसीआर शहरों से जोड़ना है। ये कॉरिडोर दिल्ली रेलवे स्टेशन को सीधे नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जोड़ेगा। इस परियोजना की तीसरी उपयोगिता दिल्ली के आसपास के सांस्कृतिक, धार्मिक और पर्यटन केंद्रों को कनेक्टिविटी प्रदान करना है। इसमें दिल्ली, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, वृंदावन, मथुरा और आगरा शामिल हैं। उम्मीद है कि सरकार को अगले कुछ महीनों में फिजिबिलिटी रिपोर्ट और विस्तृत परियोजना रिपोर्ट मिल जाएगी। पहले चरण की लंबाई करीब 100 किलोमीटर होगी। दूसरा चरण भी 100 किलोमीटर का होगा। गलियारे की कुल लंबाई 200 किलोमीटर होने की उम्मीद है। दिल्ली आगरा और दिल्ली रेवाड़ी जयपुर रैपिड ट्रेनें 220 किलोमीटर प्रति घंटा तक की गति से चलेंगी। दिल्ली आगरा लाइन एक एलिवेटेड आरआरटीएस कॉरिडोर होगी। Sea News के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।